आज इस महापर्व कुंभ में हम लोग उपस्थित हैं। ये उत्सव, ये पर्व विश्व का सबसे बड़ा पर्व माना जाता है। और जैसे कि हमारी पुराणों में कथाएं हैं कि जब देवासुर संग्राम हुआ, there was a fight between the demons and the gods, देवता और दानवों के बीच में संघर्ष था। तो उनको कहा गया कि भाई लड़ते क्यों हो, इससे अच्छा यह है कि आप लड़ लड़ करके अपनी शक्ति को खराब करो, व्यर्थ करो, आप कुछ जॉइंट ऑपरेशन करो। और ये संयुक्त अभियान समुद्र को मथने का होगा। Samudra manthan होगा तो बड़े रतन निकलेंगे। तो देवता और दानवों को ये बात बड़ी भा गई। यही सुझाव, ये कुंभ का सुझाव हमारे पड़ोसी देश भी मान लें कि लड़ने के बजाय Samudra manthan पर लग जाएं, क्योंकि जितना पैसा हम लड़ाई में खर्च करते हैं, इतना कैंसर के लिए दवाई, एचआईवी वायरस के लिए दवाई, ऐसे ऐसे भयंकर रोग हैं जिनके लिए दवाई खोजी जा सकती है। और हमारे देश में भी गरीबी है, पड़ोस में भी गरीबी है, उस गरीबी को हटाने में ही हम लग जाएं। तो कहने का अभिप्राय यह है कि यह सुझाव उस समय देवता और दानवों ने माना और कहा चलो हम Samudra manthan करेंगे। मेरु पर्वत को मथनी बनाया गया, वासुकी नाग को रस्सी बनाया गया, and the oceans were churned. ये Samudra manthan हुआ, समुद्र के पानी को मथा गया। जैसे आप लोग माताएं जो हैं दही को मथती हैं तो उसमें बढ़िया बढ़िया मक्खन निकलता है। अभी कुछ दिन पहले हमने जन्माष्टमी मनाई, और जन्माष्टमी में सब लोग भगवान को मक्खन का भोग लगाते हैं कि प्रभु को मक्खन बड़ा प्रिय था। मक्खन का भोग लगाया जाता है और उसमें मिश्री डाली जाती है। और हमारे देश में तो भगवान को मक्खन इतना प्रिय था कि उनको बाद में हम लोग माखन चोर कहने लगे। पर अगर हम मक्खन पर जाएं तो दूध का और दही का सार क्या है? दूध और दही का सार है मक्खन, बटर। भगवान को सार प्रिय है, भगवान को एसेंस प्रिय है। आपने देखा होगा बहुत से फॉर्मूले होते हैं पर उसका एक इंपेरिकल होता है। जैसे ये कार्यक्रम हो रहा है और संस्कार टेलीविजन के माध्यम से जो यहां नासिक नहीं आ पा रहे हैं वो अपने अपने टेलीविजनों से देख रहे हैं। तो ये एक वैज्ञानिक एक उपकरणों के माध्यम से, सिग्नल्स के माध्यम से जहां जहां भी टेलीविजन है लोग देख रहे हैं, संस्कार टेलीविजन पर चैनल पर आ रहा है। ऐसे ही जो गुरु महाराज होते हैं वो भी सार का जो ज्ञान है, जिसके लिए कहा एकम सत्य विप्रा बहुधा वदंती, उस एक का ज्ञान सबके हृदय रूपी टेलीविजन में कराते हैं। ये जो एक्सपीरियंस है जिसको हम Amrit कहते हैं, हमारे तो ऋषियों की प्रार्थना थी, अस्तो मा सदगमय तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्युर्मा अमृतगमय। हे प्रभु हमें असत्य से सत्य की ओर ले जाएं, हमें अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाएं और हमको मृत्यु से अमृत की ओर, इमॉर्टैलिटी, उसी Amrit के लिए ये कुंभ मनाया जाता है कि हम Amrit प्राप्त करेंगे। तो जब नाना प्रकार के रतन निकले तो रत्नों के साथ Vish भी निकला।
क्योंकि Amrit होगा तो विष भी होगा। जब विष निकला, संसार में वायरल फैल गया, विष समाप्त करने लगा, संसार को मारने लगा, तो सब लोग भयभीत हो गए। शंकर जी के पास पहुंचे कि प्रभु इस विष को आप धारण करें, ग्रहण करें। आपको पता है शंकर जी तो कैलाश में विश्राम करते हैं। जब शंकर जी से आग्रह किया गया तो उन्होंने भी विष का पान किया, उसको कंठ से नीचे नहीं उतारा। तो लोगों ने कहा जी आपने विष का पान किया और फिर भी आप विश्राम करते हैं। तो शंकर जी कहने लगे मैंने कंठ को विष, मैंने विष को कंठ तक धारण किया है, पर मेरे हृदय में Ram है, इसलिए मुझे विश्राम है। मैं उद्वेलित नहीं हुआ, मेरे अंदर अध्यात्म है, मेरे अंदर वो Ram है जो सबके अंदर नियंत्रण रमण करता है। Ram रमयन्ते योगिन, Ram वो है जो सबके हृदय के अंदर रमण करे, जो ऑमनीप्रेजेंट हो, दैट विच इज एवरीवेयर. जैसे रेडियो की फ्रीक्वेंसी सब जगह होती है, पर आपके पास ट्रांसिस्टर हो तब आप उसे सुन सकते हैं। ऐसे ही हमारे पास उपकरण होगा तो जो संसार में व्यापक है उसका हम दिग्दर्शन कर सकेंगे। हृदय के अंदर जो उपकरण होता है उसी को हम ज्ञान कहते हैं कि सदगुरु महाराज ज्ञान देते हैं, सदगुरु महाराज वो उपकरण देते हैं जिससे हम जो व्यापक है उसका अनुभव प्राप्त कर लें। विष के बाद Amrit निकला। जब Amrit निकला तो Devta-Danav ओं दोनों को लुभाने लगा। They all became very attractive कि भाई Amrit आ गया, ये तो इमॉर्टैलिटी है, इसको प्राप्त करने के बाद तो हम अमर हो जाएंगे, हमारा विनाश नहीं होगा, हमारा डिके नहीं होगा। आपने देखा होगा हर चीज का विनाश होता है। दवाइयां बनती हैं, दवाइयों के पीछे एक्सपायरी डेट लगी होती है, इतने समय के बाद दवाइयां खत्म हो जाएंगी, इसका प्रभाव निस्तेज हो जाएगा, इसका प्रभावहीन हो जाएंगी। आदमी की भी आयु होती है। ऐसे ही हमारे साइंस में भी कहा गया कि जो रेडियो एक्टिव पदार्थ हैं उनकी भी आयु होती है, एक समय के बाद वो भी इनएक्टिव हो जाते हैं, रेडियो एक्टिविटी उनकी समाप्त हो जाती है।
तो जो संसार में आया है, आए हैं सो जाएंगे। जो आया है संसार में, पैदा हुआ है, वो जाएगा। अब जाना कोई नहीं चाहता। आदमी चाहता है मेरा जाना ना हो, मैं इमॉर्टल बन जाऊं, अमर हो जाऊं। और अमर होने के लिए देवता भी भागे और दैत्य भी भागे, दानव और देवता दोनों भागे। भगवान ने कहा भाई जो कुपात्र होता है उसको Amrit नहीं मिल जाए, कुपात्र को Amrit मिलेगा तो विप्लव हो जाएगा। तो भगवान ने Mohini Roop धारण किया और जो पात्र थे उनको Amrit पिलाने लगे। और इसी में Amrit की चार बूंदें कलश से धरती पर गिरी। एक इलाहाबाद में गिरी, जहां पर संगम, जहां पर कुंभ मनाया जाता है। एक उज्जैन में गिरी, एक हरिद्वार में गिरी और एक आपके नासिक में गिरी। ये चार बूंदें जो Amrit की हैं ये धरती पर गिरी। जो ज्ञान को जानता है वो जानता है कि चार जो क्रिया हैं यही चार Amrit की बूंदें हैं जो सदगुरु महाराज देते हैं। तो यहां पर भी ये मान्यता है कि Amrit की बूंद गिरी, घड़े से गिरी, और उस घड़े का नाम ही कुंभ होता है। वैसे भी देखा जाए तो हमारे ऋषि लोग तो ये जानते थे कि पृथ्वी गोल है। इससे पहले तो यूरोप के लोग ये मानते थे कि धरती फ्लैट है, ये गोल कैसे हो सकती है। परंतु हमारे ऋषियों ने क्या कहा, ज्योग्राफी को क्या कहा, भूगोल। भू माने पृथ्वी, गोल माने ये पृथ्वी गोल है। तो कहने का अभिप्राय यह है कि Amrit को प्राप्त करना, इमॉर्टैलिटी को प्राप्त करना, जो संसार में जिसका जन्म और मरण नहीं है, जिसका जन्म हो गया उसका मरण होगा, जो जन्म और मरण से रहित है, जिसके लिए भगवान श्री Krishna महाराज कहते हैं गीता के अंदर, नैनम छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावका ना चैनम क्लेदंति तापो ना शोषति मारुतः। हे अर्जुन, ये आत्मा अजर, अमर और अविनाशी है। अस्त्र शस्त्र इसको काट नहीं सकते हैं। यही वो चीज है जिसका नाश नहीं होता है। विज्ञान कहता है, आइंस्टाइन ने कहा, energy equals to mass into velocity of light squared, E equals to M C squared.
उसने भी ये कहा कि जो शक्ति है उससे ही सारा संसार प्रकट हुआ है। इसीलिए हम कहते हैं या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। ये सारा संसार शक्ति से ही पैदा हुआ है। और विज्ञान भी कहता है that energy can neither be created nor it can be destroyed. शक्ति का जन्म नहीं होता है और शक्ति का अंत नहीं होता है। The law of conservation of energy, शक्ति का नाश नहीं होता, शक्ति का डिस्ट्रक्शन नहीं होता। वो जो शक्ति है उसको हमारे संतों ने अपने हृदय के अंदर रियलाइज किया, जो अविनाशी है, जिसका नाश नहीं होता। ये शरीर का नाश हो जाता है, शरीर सड़ जाता है, शरीर डिके कर जाता है। इसीलिए आपने देखा होगा हम आग में शरीर का संस्कार कर देते हैं, कोई शहद लगा करके टावर ऑफ साइलेंस पर रख देता है, क्योंकि इस मट्टी के शरीर को, पंचभौतिक शरीर को मट्टी में मिलाने का हम प्रयास करते हैं कि भाई मट्टी को मट्टी में मिलाओ। जो इस शरीर को अर्थ प्रदान करने वाली चीज है, जो हमें चेतना प्रदान करने वाली चीज है, वो जो शक्ति जिसका नाश नहीं होता, जिसको हम आत्मा कहते हैं कि आत्मा का नाश नहीं होता, भगवान कहते हैं जैसे हम पुराने वस्त्रों को त्याग करके, कल शोभा यात्रा है, आप अच्छे अच्छे कपड़े पहन के आएंगे, फिर वो वस्त्र पुराने हो जाएंगे, तो हम क्या करेंगे, पुराने वस्त्रों को त्याग करके नए वस्त्र धारण कर लेंगे। भगवान कहते हैं ऐसे ही पुराने शरीर को त्याग करके आदमी नए शरीर को धारण कर लेता है। धारण करने वाले का नाश नहीं होता, ये तो कपड़ों का नाश होता रहता है। तो वो अविनाशी तत्व जो एटर्नल है, सनातन है, जिसका नाश नहीं होता। तो ये कुंभ का जो महापर्व है, इसमें देश विदेशों से, अभी हमारे बीच में नेपाल से लोग आए हुए हैं, आज पोलैंड से लोग आए हुए हैं, जगह जगह से लोग इस कार्यक्रम में आ रहे हैं। और जो पहुंच नहीं है पा रहे हैं वो संस्कार टीवी के माध्यम से अपने अपने टेलीविजनों के पर्दे पर इस कार्यक्रम को देख रहे हैं और सत्संग का लाभ उठा रहे हैं।
तो इसकी जो अनुभूति है ये हमें प्राप्त करनी है। भगवान लड़ाई के मैदान में अर्जुन को एक्सपीरियंस प्रदान करते हैं। आपने गीता पढ़ी होगी, गीता में भगवान लड़ने के लिए क्या स्ट्रेटजी बनानी है इसकी चर्चा नहीं करते। लड़ाई के अंदर एक प्रिंसिपल्स मूवमेंट होता है जिसके अंदर यह सिखाया जाता है कि दुश्मन को घेर करके कैसे मारना चाहिए, इसका जिक्र नहीं करते। कौन से अस्त्र शस्त्र हैं इसका जिक्र नहीं करते। भगवान जिक्र करते हैं कि अर्जुन, ये मन बड़ा चंचल है, इस मन को एकाग्र करना है, कॉन्सेंट्रेट करना है। जब भगवान ये चर्चा करते हैं तो अर्जुन कहता है, प्रभु धरती को भेद करके जल निकालना बहुत आसान है, वायु को गठड़ी के रूप में बांधना बड़ा आसान है, पर इस मन को नियंत्रण में करना, इसको कॉन्सेंट्रेट करना बड़ा दुष्कर है। तो भगवान कहते हैं निसंदेह, इसमें संदेह नहीं है, देर इज नो डाउट, पर यह अभ्यास और वैराग्य से। हम जब मां के गर्भ से पैदा हुए तो हमने चलने का अभ्यास किया, साइकिल चलाने का अभ्यास किया, और अभ्यास करने के बाद उसमें हम सिद्धस्थ हो गए। तो ठीक यही है मेरा कहना कि हमको भी अभ्यास करना, अभ्यास किसका करना है? ये सदगुरु महाराज से ज्ञान प्राप्त होगा। कहा श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठ के पास जाओ, उनसे निवेदन करो, उनकी सेवा करो, और जब उनका हृदय प्रसन्न होगा तो तुम्हें ज्ञान देंगे। तो सज्जनों, कई कुंभों में हमें सम्मिलित होने का अवसर मिला। तो कुंभ का मतलब होता है घड़ा, और हमारे संत कहते हैं जल बिच कुंभ है, कुंभ बिच जल है, बाहर भीतर पानी। ये संतों ने कहा कि भाई घड़े के अंदर पानी है और घड़े में भी पानी है। बिना पानी के घड़े की रचना नहीं होती, मट्टी को गीला करके घड़े का रूप दिया जाता है। तो ठीक इसी प्रकार से जीव के अंदर भी वो तत्व विद्यमान है, अंतर्मुखी उसको होना पड़ेगा। Krishna जैसे ज्ञानी के पास जानना पड़ेगा, जिसको जा करके वो अपने आप को जाने।
आपने देखा होगा, अगर हम अंग्रेजी पढ़ना चाहते हैं तो अंग्रेजी टीचर के पास जाते हैं, गणित पढ़ना चाहते हैं तो गणित के टीचर के पास जाते हैं, अगर हमें संस्कृत पढ़नी है तो संस्कृत टीचर के पास जाते हैं, अगर हमें मराठी पढ़नी है तो मराठी अध्यापक के पास जाते हैं। ऐसे ही अध्यात्म को पढ़ने के लिए आध्यात्मिक पुरुष के पास हमको जाना पड़ेगा। एक लड़का अपनी मां से पूछने लगा कि माताजी, आप मुझे मंदिर ले जा रही हो, तो मंदिर को जाने के लिए मुझे सीढ़ियां चढ़नी पड़ती हैं। तो मां ने बेटे से कहा, बेटा तुम प्रभु से मिलने जा रहे हो तो तुम्हें सीढ़ियां तो चढ़नी पड़ेगी, अपने को एलिवेट करना पड़ेगा। अगर अपने स्तर से ऊपर नहीं जाओगे तो एलिवेशन नहीं होगा, विकास नहीं होगा तुम्हारा। हमें तो ऊपर उठना ही पड़ेगा, ऊपर उठ के ही हम प्रभु से मिल सकते हैं। तो प्रेमी सज्जनों, ये सुंदर अवसर हमें प्राप्त हुआ है और इसमें सत्संग को सुन करके सुन समझही जन मुदित मन, मज्जही अति अनुराग, लहें चार फल अछत तनु साधु समाज प्रयाग। जो साधु संतों का प्रयाग है उसमें बड़े प्रेम से सुन समझही जन मुदित मन, सुनना और समझना, अपने जीवन में उतारना प्रसन्न मन से, मज्जही अति अनुराग और उसका मंजन करना, जीवन में उतार करके उसका निध्यासन करना, लेहें चार फल अछत तनु, ये चार पदार्थों की प्राप्ति होगी इसी जीवन में। साधु समाज प्रयाग, ये साधुओं का जो प्रयाग है इसका ये फल है। तो इसलिए आज अपने जीवन को यहां हम आ रहे हैं, लोग स्नान भी करेंगे, मैल को भी धोएंगे, तो हम यहां से वास्तव में देखा जाए हमारा कुंभ में आना तब सार्थक होगा जब अमरता के संदेश को, अमरता के ज्ञान को हम यहां से लेकर के जाएं। संसार का तो संसार में रह ही जाएगा।
और आज इतनी ज्यादा टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है, आपने देखा होगा जगह-जगह कूड़ा फेंका होता है। आज एंजाइम्स की ऐसी टेक्नोलॉजी है और मैं मेयर साहब को भी धन्यवाद देना चाहूंगा जिन्होंने इस टेक्नोलॉजी को यहां पर उसका प्रयोग करने के लिए मौका दिया। एंजाइम की टेक्नोलॉजी से आप गंदगी को समाप्त कर सकते हैं। वो एंजाइम्स की टेक्नोलॉजी गंदगी को समाप्त करती है और ये टेक्नोलॉजी भारत में आएगी तो निश्चित रूप में आपने देखा होगा जो रेलवे ट्रैक पर गंदगी पड़ी होती है वो गंदगी नहीं रहेगी, आपके रेलवे ट्रैक साफ हो जाएंगे। जो भारत का स्वच्छता का अभियान है, जिसको हमारे प्रधानमंत्री जी कहते हैं स्वच्छ भारत, संत कहते हैं भाई भारत तो स्वच्छ होना चाहिए पर अपना मन भी साफ होना चाहिए। मन चंगा तो कठौती में गंगा। देश तो साफ हो पर यह मन के विकार भी दूर होने चाहिए, मन भी हमारा साफ होना चाहिए। तो बड़ी-बड़ी टेक्नोलॉजी आ रही है। आपने देखा विज्ञान ने ट्रांजिस्टर बनाया, विज्ञान ने लेजर बनाया, विज्ञान इंटरनेट लाया। कुछ लोग ये समझते थे कि इंटरनेट जो है भाई ये तो केवल अमीरों के पास रहेगा। आज वो अमीरों के पास तो क्या है, वो तो हर एक आदमी के पास हो गया। जैसे सुना जाता था कि नारद जी के पास वो एक सितारा होता है और नारद जी घूमते रहते हैं। कभी आपने ये कल्पना की थी कि आप टेलीफोन को जेब में रख करके आप घूमते रहो और जहां चाहे आपका टेलीफोन बज जाए और आप बात कर लो? शायद जो आज की पीढ़ी विश्वास नहीं करेगी, जो बुजुर्ग होंगे वो इस बात को समझेंगे कि पहले एक टेलीफोन होता था, उस पर एक ऑर्डिनरी कॉल होती थी, फिर एक अर्जेंट कॉल होती थी, फिर उससे भी ज्यादा बड़ी एक लाइटनिंग कॉल होती थी और आदमी चार चार पांच पांच घंटे टेलीफोन के नजदीक बैठ करके इंतजार करते थे कि भाई कब हम बात कर सकेंगे। ऐसा जमाना था। आज इतना विकास हो गया, वो टेलीफोन ही आपकी जेब में आ गया। आप जहां चाहिए आप टेलीफोन ले जाइए और बात कर लीजिए। हर कॉल आपकी लाइटनिंग कॉल हो रही है। और अब तो इंटरनेट के जरिए अब तो आप वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सकते हैं। आप हमें देख रहे हैं और वो हम उनको देख रहे हैं।
इतनी ज्यादा टेक्नोलॉजी आगे बढ़ गई है। पर यह सब कुछ होने के बाद आदमी अशांत होता है तो डॉक्टर क्या कहेंगे, अरे नींद की गोली खा लो। नींद की गोली से नींद तो आ जाएगी पर शांति नहीं मिलेगी। पैर में दर्द हो रहा है, गोली खा लोगे तो जो दर्द का सेंसेशन है उसको दवाई रोक देगी, उसको काट देगी, आपको बेहोश कर सकती है, पर आपको आनंद नहीं दे सकती। आनंद के लिए प्रभु के नाम को ही लेना पड़ेगा। बार मथे घृत होए बरु, सिकता ते बरु तेल, बिन हरि भजन न भव तरही, यह सिद्धांत अपेल। हमारे संत कहते हैं बार मथे घृत होए बरु, समुद्र का पानी ले लो, उसको चर्न करो, मथो, समुद्र के पानी से क्या निकलेगा? झाग निकलेंगे, नमक निकलेगा, सॉल्ट निकलेगा। जैसे आपने देखा होगा डेड सी में नमक होता है, इतना ज्यादा नमक होता है कि उसको कह दिया डेड सी, उसके अंदर कोई मच्छी नहीं तैरती है। और इतना ज्यादा उसकी सैलिनिटी है, इतना ज्यादा उसका अंदर नमक का इतना घनत्व है कि आप उसमें कूद जाओ तो आप डूबेंगे ही नहीं। इजराइल और जॉर्डन के बॉर्डर पर यह डेड सी है और उसकी विशेषता यह है कि वहां कोई जाता है, तैरता है, डूबता है तो उसको नमक बाहर धकेल देता है, तो वहां डूब ही नहीं सकता कोई आदमी। तो ऐसे ही अगर प्रभु के नाम में हमारी डेंसिटी बढ़ जाए, हमारा घनत्व बढ़ जाए, तो संसार में हम डूबेंगे नहीं, संसार से तर जाएंगे, उस अमरता को हम प्राप्त कर लेंगे। अब वहां इतना नमक है कि उसकी मट्टी को भी बेचा जा रहा है कि साहब आप काले से गोरा होना चाहते हैं तो उसकी मट्टी को लगाओ, डेड सी सॉल्ट बोलते हैं उसको, तो उसका भी आजकल बेचा जा रहा है। तो कहने का मकसद यह है कि ऐसे ही कहा बाहर मथे घृत होए बरु, समुद्र के पानी को मथ लो तो उसमें से झाग निकलेंगे, पर संत कहते हैं शायद उसमें से घी निकल जाए। बार मथे घृत होए बरु, सिकता ते बरु तेल। और आप अगर रेत के कणों को पीसेंगे सिलिका निकलेगा, उसमें से एक कांच निकलता है।
आपके चश्मे जो सबसे बढ़िया चश्मे होते हैं, लाइका के लेंसेज होते हैं, वो रेत से ही बनते हैं, सिलिका से बनते हैं। तो कहा भाई रेत के कणों को पीस लो, शायद उसमें से तेल निकल जाए। सिकता ते बरु तेल, ये असंभव भी संभव हो सकता है। These things are next to impossible. ये पॉसिबल नहीं है, ये संभव नहीं, पर कहा ये भी संभव हो जाए। पर कहा बिन हरि भजन न भव तरही, बिना भगवान के भजन के अगर संसार सागर से पार उतरना चाहो तो यह असंभव है, असंभव है, असंभव है। भगवान के नाम का सहारा लेना ही होगा। आपने देखा होगा टाइटैनिक जहाज जब डूबा तो वही बच पाए जो उसमें सेविंग बोट्स का जिन्होंने सहारा लिया। आप पानी में तैरते हैं तो लाइफ जैकेट आपको बांधनी पड़ती है। हवाई जहाज में जाते हैं तो आपको स्पेशल बताया जाता है, ये पेटी को बांधने से ये खींचिए, हवा भर जाएगी, आप पानी में डूब नहीं पाएंगे। हवाई जहाज जा रहे हैं, हवाई जहाज में पेटी पहनाई जा रही है, पानी में ना डूबे। चलो खैर, तो भैया हर चीज में बचाने का, तैरते हैं तो तैरने में वहां ऐसे उसमें बेल्ट होती है जिसको पहन करके आप पानी में डूबे नहीं। ये सारे साधन बने हुए हैं, हर चीज बनी हुई है। ऐसे प्रभु ने भी संसार में आप नहीं डूबो, संसार से मुक्त हो जाओ, इसका भी प्रबंध भगवान ने किया हुआ है और वो प्रभु के नाम से ही होता है। तो सज्जनों, ये कुंभ में आकर के उसी नाम का बखान होता है, उसी की चर्चा की जाती है, वही सत्संग का विषय है। और जब हम उसका प्रचार करेंगे, देश की सीमाओं को तोड़ता हुआ ज्ञान विश्व के अंदर फैलेगा। जैसे टेलीविजन की तरंगे हैं, इंटरनेशनल है, अंतरराष्ट्रीय है, सैटेलाइट के जरिए सारे दुनिया में। कुछ हमारे जानने वाले थे तो वह विदेश मंत्रालय में थे अफगानिस्तान में। तो मैंने कहा तुम अफगानिस्तान में क्या करते थे? कहते जी कभी-कभी आपका टेलीविजन देख करके और आपका सत्संग हम सुना करते थे। तो देश की सीमाओं को तोड़ता हुआ ये तरंगे आज सारी दुनिया में फैल रही हैं। इसी प्रकार से ये प्रभु का नाम जो ज्ञान है, जो अध्यात्म ज्ञान है, ये भी देश की सीमाओं को तोड़ता हुआ सारे विश्व का कल्याण कर सकता है। और जब ये सारे विश्व का कल्याण करेगा जब Amrit का ज्ञान सारे विश्व में फैलेगा तब भारत विश्वगुरु बनेगा। तो आइए भारत को विश्वगुरु बनाने के लिए हम इस ज्ञान का प्रचार करें, इस Amrit के ज्ञान का प्रचार करें, जो भारत की वास्तव में देखा जाए हमारे ऋषि मुनियों की पूंजी रहा है। भारत से योग उठा, आज योग की चर्चा दुनिया में हो रही है। चित्त वृत्ति निरोधश्च योगा, कई देश योग को सीख रहे हैं। हमने तो कहा प्रधानमंत्री जी से कि इसका पूरा कैरिकुलम बनाइए, जैसे आपका एक कैरिकुलम होता है इसी प्रकार का इसका करिकुलम बना करके और इसके अंदर डिग्रीज हो, इसके अंदर क्या किस विद्यार्थी को क्या करना है, और ये पूरी दुनिया को भेंट कीजिए ताकि दुनिया के स्कूल इसको पढ़ा सके। आखिर चित्त को ज्ञान देने वाला ये योग है। तो आज भारत निश्चित रूप में आगे बढ़ रहा है। भारत के अंदर टेक्नोलॉजी आ रही है, भारत की युवा शक्ति खड़ी हो रही है और निश्चित रूप में भारत को महान बनाने के लिए, विश्वगुरु बनाने के लिए आइए इस ज्ञान का, अध्यात्म ज्ञान का हम प्रचार प्रसार करें और भारत को विश्वगुरु बनाएं। इन्हीं शब्दों के साथ सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामय, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। हरि ओम।